नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj Jaiswal आपका इस वीडियो में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में आपके लिए एक टॉपिक लेकर आए हैं कि अगर आप अपना Mobile number और Email id अपनी LIC policy के साथ रजिस्टर्ड करना चाहते हैं या अपडेट करना चाहते हैं, क्योंकि आपका Mobile number change हो गया है या जिस समय आपने पॉलिसी ली थी उस समय आपका Mobile number दूसरा कोई चल रहा था। आज के समय में जब दुनिया डिजिटल की तरफ बढ़ती जा रही है, उस समय में भी LIC के बहुत से कस्टमर्स हैं जिन्होंने अपना Mobile number और Email id रजिस्टर्ड नहीं करा रखा, और अगर करा भी रखा है तो अपना पुराना Email id जो नहीं चल रहा है या पुराना Mobile number जो बदल गया है वो रजिस्टर करा रखा है, जिसकी वजह से उनके पास बहुत सारी नोटिफिकेशन, जैसे कि प्रीमियम कितना ड्यू है आपका, आपके आपका नॉमिनी अगर चेंज कराना है, बहुत सारी फैसिलिटीज आपको नहीं मिल पाती हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप अपना Mobile number और Email id अपनी LIC policy के साथ रजिस्टर करा के LIC के सारे डिजिटल बेनिफिट्स लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको जो मैं इस वीडियो के अंदर तीन मोड्स बताने जा रहा हूं उनको फॉलो करके आप अपना Mobile number और Email id आसानी से रजिस्टर करा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं और समझते हैं। सबसे पहला, आप अगर चाहते हैं फिजिकली जाके, अगर आपके नियर बाय ब्रांच है या आपका एजेंट है, तो आप एक Application लेटर लिखकर अपना पॉलिसी नंबर लिखेंगे उसके अंदर और अपना करंट जो रजिस्टर्ड Mobile number है जो आप रजिस्टर कराना चाहते हैं वो नंबर लिखेंगे और एक रिक्वेस्ट डाल देंगे, तो उसके थ्रू आपका Mobile number आपकी पॉलिसी के अंदर अपडेट हो जाएगा। साथ में अगर Email id भी अपडेट कराएं तो Email id भी उस लेटर के अंदर लिखनी होती है। दूसरा तरीका होता है कि आप हमारे LIC Customer care का जो नंबर है six eight two seven six eight two seven, इसके आगे जो पिन कोड लगेगा zero double two zero double two six eight two seven six eight two seven, इसकी टाइमिंग आपके स्क्रीन पे दिख रही होगी। इस नंबर पे कॉल करके भी अपनी Email id और Mobile number को रजिस्टर करा सकते हैं अपनी LIC policies के साथ में। और तीसरा, जिसके लिए आपको कहीं पे जाने की जरूरत नहीं है, कहीं पे आपको Application लिख के जमा कराने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन भी अपने Mobile number और Email id को रजिस्टर कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको मेरी स्क्रीन पे चलना होगा। तो चलिए चलते हैं मेरी स्क्रीन के ऊपर।
स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे होंगे मैंने गूगल क्रोम खोल रखा है। आप इसे अपने मोबाइल पे और लैपटॉप किसी पे भी खोल सकते हैं। अगर आप मोबाइल पे खोल रहे हैं तो उसको आप डेस्कटॉप वर्जन पे खोलिएगा, मतलब डेस्कटॉप साइट कर, क्लिक कर लीजिएगा यहाँ पे जाके। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। अब मैं गूगल सर्च बार में जाके अगर मेरे को Mobile number अपडेट करना है तो मैंने जैसे टाइप करा mobile number update in LIC policy. अब मैं इसको सर्च कर रहा हूँ। सर्च करने पे जो ऑप्शन आएगा उसको देखते हैं। सबसे ऊपर ही आ रहा है update your contact details with life insurance corporation of India, LIC की वेबसाइट है। हम इसको टिक करते हैं तो गूगल हमारे को LIC की वेबसाइट पे रूट कर देता है। अभी हम LIC की वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है अपडेट योर कॉन्टैक्ट डिटेल्स, नीचे अपडेट योर कॉन्टैक्ट डिटेल्स का लिंक है। हम इसको अब टिक करेंगे। यहाँ पे टिक करने पे आपको सीधे थर्ड पेज पे ले जाया गया है, जहाँ पे आप के ऊपर बड़ा क्लियर लिखा हुआ है अपडेट योर कॉन्टैक्ट डिटेल्स। आपको अपना पूरा नाम डालना है। नाम डालने के बाद आप देख रहे हैं कि आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। आपको इसी फॉर्मेट के अंदर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ मेंशन करनी है।
उसके बाद यहाँ पे आपको अपना Mobile number अपडेट करना है विद आपका पिन कोड। आपका Mobile number आपने यहाँ पे अपडेट कर दिया एक बार। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी Email id अपडेट करनी है जो आप Email id अपडेट कराना चाहते हैं। जैसे आपने Email id अपडेट करी, देखिए ऊपर आप, आपका कंट्री कोड यहाँ से हट गया है, तो यहाँ पे आपको कंट्री कोड मैनुअल फिर से टाइप करना होगा। यहाँ पे आप जितनी नंबर ऑफ पॉलिसीज को अपडेट करना चाहते हैं, मतलब Email id और Mobile number जिस जिस पॉलिसी पर रजिस्टर करना चाहते हैं, उतनी नंबर ऑफ पॉलिसी यहाँ पे आपको मेंशन करनी होती है। जैसे मेरे को अभी फिलहाल एक करनी है तो मैं यहाँ पे एक क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे कंफर्म कर रहा हूँ कि जो मैं Mobile number और Email id दे रहा हूँ वो रजिस्टर्ड मेरे साथ ही है और मैं इसको अपडेट करना चाहता हूँ LIC के साथ। तो जैसे ही मैं सबमिट करता हूँ इसके अंदर, तो यहाँ पे मेरी कंप्लीट डिटेल्स आ जाती हैं, आपको दिख रहा होगा। उसके बाद यहाँ पे एक ब्लैंक फील्ड है जहाँ पे वन लिखा हुआ है, यहाँ पे मेरे को अपना पॉलिसी नंबर अपडेट करना है, मेंशन करना है, जिसके अंदर मैं अपनी डिटेल्स को अपडेट करना चाहता हूँ, जो कि है मेरी Mobile number और Email id. इसको नंबर डालते ही यहाँ पे मेरे को ऑप्शन आ रहा है वैलिडेट पॉलिसी डिटेल्स। इसको मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो मेरे को ये नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा और जहाँ पे देखिए मैं ऑलरेडी एक रिक्वेस्ट कर चुका हूँ, इसलिए यहाँ पे रिक्वेस्ट स्टेटस दिखा रहा है पॉलिसी ऑलरेडी रजिस्टर्ड और अंडर प्रोसेस, मतलब मेरी रिक्वेस्ट ऑलरेडी अंडर प्रोसेस है। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे होंगे तो यहाँ पे आपको सक्सेसफुल लिख के आएगा। सक्सेसफुल लिखने के बाद जैसे आप यहाँ पे सेंड रिक्वेस्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको आपका सर्विस रिक्वेस्ट नंबर दिख जाएगा। क्योंकि मैं ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका हूँ इसलिए मेरे पास यहाँ पे रिक्वेस्ट नंबर नहीं आया है। तो यह है कंप्लीट प्रोसेस। आपको अगर आप घर बैठे अपना Mobile number और Email id अपडेट करना चाहते हैं तो।
तो आपने देखा कि किस तरीके से आप आसानी से अपने Mobile number और Email id को रजिस्टर करा सकते हैं, क्योंकि देखिए आज के समय में Mobile number और Email id रजिस्टर होना जरूरी है। आजकल डिजिटल इंडिया हो चुका है, इसी उसी की तरह से LIC ने भी अपनी बहुत सारी सर्विसेज डिजिटली प्रमोट करना चालू कर दी हैं। जैसे कि आपकी LIC रिलेटेड जो भी इंक्वायरीज हैं, जैसे आपकी प्रीमियम कोई अगर जमा हुआ है, आपका प्रीमियम कब आने वाला है, ड्यू कब है, आपकी मेच्योरिटी अगर आने वाली है, कोई भी डिटेल्स होगी, कोई भी अपडेट होगी, आपको एसएमएस के द्वारा पता लगती है। और अगर आपका Mobile number रजिस्टर्ड नहीं होगा तो उस केस के अंदर आपके पास वो इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाएगी। उसी तरीके से Email id पे भी नोटिफिकेशन जाती है। बाकी आप LIC के कस्टमर पोर्टल के ऊपर लॉगिन करना चाहते हैं तो आपका Mobile number रजिस्टर्ड होना जरूरी है और Email id रजिस्टर्ड होना जरूरी है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अंत में लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए जिससे उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।